प्रतानमंतरी नरेंदर मोधी आज कानपूर के दोरे पर हैं प्रतानमंतरी मोधी के चलते उनका हेलिकोप्टर उड़ान नहीं भर सका कार से पी एम मोधी का काफिला चकेरी एरपोर्ट से चल कर आइयाइटी पहुँचा यहाँ षात्रों को पीम डिग्री माटेंगे चाही है विजिबिल्टी कम होनी के वज़े से पीम का हेलिकॉप्टर उरान नहीं भर सका दिसंबर के 22 दिनों में प्रधानमंत्री का या सात्वाई उपी दोरा है कानपूर में सबसे पहले मोधी आयाटी के दिक्षान समारों में सामिलों ने पहुंच गए हैं इसके बाद न स्थापना दिवस के मौके पर पार्टी के अंत्री मद्यक्ष सोनिया गांदी ने धोजारोंड किया इस मौके पर सोनिया गांदी ने कहा कि हमारी विरासत गंगा जमनी संस्कृति को मिटाने की कोशिश हो रही है देश का आमनागरिक और सुरक्षित महसूस कर रहा है लोग आगिरा आखिरकार सोनिया गांदी ने हाथ से ही पार्टी का जंडा फैराया इस मौके पर कॉंग्रेस के पूर्वध्यक्ष राउल गांदी ने सुबकामनाय देते हुए ट्विट किया हम कॉंग्रेस हैं वो पार्टी जिसने हमारे देश में लोकतंत्र की स्थापना की और हमें इस धरोहर पर गर्व है अगली खबर लड़की हूं लड़ सकती हूं के नारे की लोग प्रेता से उत्साहित कॉंग्रेस लड़कियों के मैराथान के आयोजन में लगी हुई है बीते 26 दिसंबर को जहासी में हुई बड़ी भीण के बाद आज लकनोग के एकाना स्टेडियम में भी कॉंग्रेस पार्टी ने इसका आयोजन किया आपको बता दे कि आयोजन 26 दिसंबर को लकनोग के 10-94 पर होना था पर तब प्रसासन ने इसके अनुमती नहीं दी थी इस कारिक्रम में भागेदारी के लिए लड़कियों का उत्साह और भारी भीण देखकर पार्टी की माचे के लिए हुई है बताया जा रहा है कि आज यहां करीब 20,000 लड़कियों की भीण थी इस मौके पर कॉंगेस नेता और 20 से आएके पूरवद्यक्ष राजी शुकला प्रदेश अजयललू नसीमुद दिनसिद्ध की सहीद बड़े नेता मोजूद रहे अब पार्टी वारानसी में आने वाले 6 जनवरी को बीएच्यू सिंग द्वार से सहीद उद्यान तक लड़कियों के मैराथान का आयोजन करेगी अगली खबर डॉक्टरों के हरताल की नीट पीजी 2020 काउंसलिंग में देरी को लेकर दिल्ली में बड़ी संख्या में रेजिडेंट डॉक्टरों ने प्रदर्शन किया प्रदर्शन के दोरान पुलिस और डॉक्टरों के भी जड़क होई डॉक्टरों का आरोप है कि पूलिस ने लाटी चार्च किया इसमें कई डॉक्टर घायल हुए है यह जडेंट डॉक्टरों ने कल यानि सो मार को सड़कों पर मार्च भी निकाला अंदोलन के वज़ा से सफदर जंग, आरेमल और लेडी हार्डिंग अस्पतालों के साथ ही दिली सरकार के कई अस्पतालों में भी मरीजों का इलाज प्रभावित हुआ है वहीं Federation of All India Medical Association यानी फेमा ने दिली पूलीस की कारवाई के विरोध में 29 दिसंबर की सुबह 8 बजे से देश बर में सभी स्वास सेवाओं को बंद रखने का ऐलान किया है अगली खबर चुनाओ की किंद्र सरकार और चुनायोग ओमिक्राउन के बढ़ते मामलों के बीच फिलाल अगले साल यूपी समेथ 5 राज्यों में होने वाले विदान सभा चुनाओ टालने के मूड में नहीं है केंद्री स्वास सचिव राजेश भूशन ने 5 राज्यों उत्राखंड, गुवा, मडिपूर, उत्तर प्रदेश और पंजाब के साथ उच्छे स्तरी बैठक की जिसमें इन राज्यों में वैक्सिनिशन और टेस्टिंग बढ़ाने के निर्देश दिये गए कि चुनाओ आयोग ने सोमवार को दिली में चुनावी राज्यों के सवास सचिव के साथ बैठक की थी अगली खबर, 5 राज्यों में होने वाले चुनाओ को लेकर चुनाओ अपने सिडूल पर ही टिका रहना चाहता है आयोग ने चुनावी राजियों उत्तरप्रदेश, उत्तराखन, गोवा, पंजाब और मडिपूर के स्वास सचिवों के साथ ओमिक्रॉन के बढ़ते मामलों पर चर्चा की है इन राजियों में वैक्सीन कवरेज और ओमिक्रॉन केसिस का आंकड़ा भी मांगा है चुनाव आयोग और स्वास विवा की साजा बैठक हुई, बैठक के बाद राजियों से केंदर के साथ मिलकर किये जा रहे कारियों का डेटा मांगा गया है इसी रिपोर्ट के आधार पर जनवरी के पहले हफते में बैठक होगी जिसमें चुनाव को लेकर अंटिम फैसला किया जाएगा अगली खबर, मिल रही जानकारी के मताबिक पांच राजियों के चुनाव में कई पाबंदिया लगाई जा सकती है ओमिक्राउन को लेकर के केंदरी स्वास सचिव की रिपोर्ट के बाद संभव है कि चुनाव आयोग बड़ी रहलियों और जनसभाओं पर रोक लगा दे वर्चुल और डोर टूर कमपेंड की इजाज़त मिल सकती है चुनाव परचार के तरीकों में बदलाओं के साथ मास्क और दोगच की दूरी को पूरी तरीके से लागू किया जा सकता है अभी तक चुनाव आयोग के रुक के अनुसार चुनाव को टालने की संभावना बहुत कम है हलागी चुनाव इस बार प्रचार और भीर प्रबंधन पर एतियातन बड़े कदम उठा सकता है अगली खबर अगले साल 2022 के विदान सबा चुनाव से पहले तैयारियों का जायजा लेने के लिए चुनाव की टीम उत्तरपदिश का दोरा करेगी इस टीम में मुखे चुनाव आयुक सुसील चंदरा सहीत का एधिकारी सामिल है आज से शुरू होने वाले तीन दिन के वे दोरे पर ओमिक्रॉन के मद्दे नजर चुनाव तैयारियों की समिक्षा की जाएगी आपको याद दिला दें कि मुखे चुनाव आयुक सुसील चंदरा ने पिछले सुक्रवार कहा था कि वे अगले हफ़ते स्थिती का जायजा लेने के लिए यूपी जा रहे हैं समिक्षा के बाद चुनाव होगा या नहीं इस पर फैसला लिया जाएगा अगली खबर अगले साल पांच राज्यों में चुनाव होने वाले हैं चुनाव के मद्देनेजर अब राजनैतिक दलों और नेताओं के बीच राजनैतिक हमले और जुबानी जंग तेश हो गई है समाजवादी पार्टी के मुख्या अखलेश यादों ने मुख्यमंत्री योगी आदे तनाद पर निसाना साधा है अखलेश ने ट्विट कर 79,000 सिक्षक भरती का मामला उठाया है अखलेश ने का कि मुख्यमंत्री जी मंच से नौकरी रोजगार के जूटे आगड़े दे रहे हैं जबकि सच्चे बेरोजगार उनके द्वार पर सासन पर सासन की हिंसा का सिकार हो रहे हैं बात-बात में होर्डिंग लगवाने वाले मुक्रमंत्री जी उनके होर्डिंग क्यों नहीं लगवा देते जिनको उन्होंने नौकरी या रोजगार दिया है। और दिल्ली वा मुंबई में आतंकी गद्विद्यों की साज सरच रहा था। इसके गिरफतारी पर जर्मनी वा भारत के राजनेकों का कहना है कि भारत सरकार ने जर्मनी की सरकार से उन खालिस्तान समर्थक कट्टरपंथियों को गिरफतार करने का आग्रह किया था जिनके क्रोना वाइरस के ओमिक्रॉन वैरियंट ने खतरनाक रफतार पकड़ ली है सो मार को एक दिन में सबसे ज्यादा 135 मामले दर्ज हुए हैं जिससे कुल मरीजों की संक्या बढ़कर 687 हो गई है दिल्ली में कल ओमिक्रॉन के रिकार्ट 63 केस मिले जो कि देश की किसी वी राज के इंद्र सासित प्रदेशों में फैल चुका है इस भीष भारत में कोरोना के दो और वैक्सीन को मंजूरी मिल गई है सीडी स्यों ने को एक्स और कोर्वी विकेस को आपात स्थिती में मंजूरी दे दी है आज के अंक में इतना ही धन्यवाद